क्याते हैं कोई भी काम छोटा नहीं होता और काम से बड़ा कोई धर्म नहीं होता नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं Old Credit मैं हूँ उतकार सकसेना और आज हम बात करने वाले हैं दीपक प्रिजापतीजी से जिनका कुमहार का व्यवसाय है चलिए उनसे बात करते हैं इसके बारे हैं इंसान जो भी बुजल्ग होता है अजकल इसी कगड़े का पानी पीता है कि मुझे ये ना हो जाया मुझे वो ना हो जाया लगा लेकिन अगर उनके सुरू से यही पानी पिया होता तो कभी कोई बीमारी नहीं लगती ये चाइनीज इसे कम में लोग पढ़े हुए हैं कम से कम दुकान को तो 20-25 साल हो चुके हैं मेरे नाना बैठते ते यहां पर मामा बैठते ते मामा की जौप लगई है मैं बैठ रहा हूं कि इस काम में कि इस काम को हर कोई नहीं कर सकता यह काम आप नई उमर से नहीं कर सकते हैं बच्पन से जब तक करोगे तभी कर सकते हूं हर कोई नहीं कर सकता इस काम मैंनत अलग है इसमें छोटा ही आदमी कर सकता बड़ा आदमी कभी नहीं कर सकता इसे लॉप टॉप टॉप च कि यहार पर मतलब यह है कि जैसे कि सारे लोग जैसे आप हैं मैं है हर कोई खरीदता है इस चीज को इसलिए तो हार पर जादा रहती है और रोजाने में यह है कि कि कभी जरूरत पडिया जलाना है कभी कमला लगाना है हमारज 2000 त्यार आते दिवाली हो गया दसेरा हो गया और यह कई 2013 आता बाकी बस इसी नॉर्मल चलता है reasons कि सुर्व करने में हमें कितनी धनराशी का जुरूरत की है और आने वाले समय में ये कितना सक्या मत काम नहीं सुरू करने के लिए क्या है सिर्फ मैनत चाहिए पैसे की जरूरत इसमें है नहीं ज़्यादा जिर्फ मैनत इंसान कुछ नहीं है पूरे दिन मैनत करेगा तो सही लाएगा हमारा काम ऐसा है जब तक तूरा परिवार नहीं लगेगा यह सफली नहीं अजब से आपने हो संभालाया और आप इस काम को संभाल रहे हैं तब से अभी तक में कितना फर्ड़ा गया है इसकाम में मतलब कितने उतार चढ़ा हूद आपने देख लिए इसकाम को लेकरके इसी कौनजी चीज़ है आपके काम में से जो कि कुछ्टमर को बहुत पसंद आती है और हमेशे देमांड में रहती है इसीज दो तीन चीज़े हैं जैसे दिए हो गड़े हो गए और पिर जैसे चडियों को पानी चाहिए हो गई है यहां मैंसा को पसंद भी आती हमेशे फायदे में रहती है और ज्यादा सबसे ज्यादा डिमांडेट दी हैं इस समय जो को इसमें कोरोना की वज़े से जो हुआ है इसमें थोड़ा इस इंसान को जैसे कि पहले लोग फ्रीज का पानी पी देते इस साल कितीने फ्रीज का पानी नहीं पिया है जब बहुत काम कर दिया घड़ा उड़ा यूज करना है जब मुसीब अताती तभी इनसानको शीच का पता लगता है तो आपके हिसाब से किसी भी वेवेसाय को बड़ा ब्लाने के लिए किन बातों को जहान में चाहिए वैसे सबसे पहली तो इनसान को अपने उपर बथल बिजवास रखना चाहिए चलिस मैनत करनी करने चाहिए क् कि हमने यह काम करा है तो इसमें अभी नहीं तो आगे चलके हम सफल होंगे सफल जरूर होंगे वस उस पे बिजवास और मेनत लगन तिनों चीज़े रखने चाहिए तो दीपक जी आप दर्शकों से और जंता से क्या अपील करना चाहेंगे कि अपने वेवसाय को लेकर के मैं सरी अपील करना चाहूंगा कि जो यह माल है हमारा मिटी का है इसमें थोड़ी सी हमारी मदद करें जैसे कि हम ऊपर पहुच पाएं यह चाइनीज माल दीपावली संस्कृती होगी हर एक चीज आएगी इसमें वह आपका पूजा पार्ट भी हो जाएगा बस यह है कि अगर आप लोग थोड़ा सा ध्यान देंगे तो हम भी कुछ कर सकेंगे इसमें